नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत। Mehra Classes में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी का जो एग्ज़ाम है वो 4 अगस्त को होने जा रहा है। हम बात कर रहे हैं MP assistant professor phase two का जो एग्ज़ाम है वो 4 अगस्त को होने जा रहा है। फेज़ वन का जो एग्ज़ाम है वो 9 जून को कंप्लीट हो चुका है और जिसका रिजल्ट अभी आना बाकी है। तो आज की वीडियो में हम मध्य प्रदेश सरकारी योजनाओं पर डिस्कशन करने वाले हैं और 4 अगस्त तक कंटिन्यू जितनी भी योजना है वो हमारी वीडियो के माध्यम से आप तक ज़रूर पहुंचेगी और इसके बारे में डिस्कशन करेंगे कि कहां से क्वेश्चन उठ सकते हैं, क्योंकि अभी जो 9 जून को एग्ज़ाम हुआ है उसमें योजनाएं पूछी गई है और उसी से रिलेटेड करेंट्स के कुछ क्वेश्चन भी शामिल कर लिए गए हैं और कुछ जो मध्य प्रदेश सरकारी योजना है उससे भी लिए गए हैं, तो उस पर हम डिस्कशन करेंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे की ओर, और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो हम चलते हैं आगे की ओर। तो जहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो योजना है वो इस पर सर डिस्कशन करने वाले हैं। तो जहाँ पे हम देख सकते हैं कि मत्स्य उत्पादन इकाई, तो जिसमें काफ़ी ज़्यादा योजना की जो लिस्ट है और उसमें जो पात्रता है और उसमें क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे वो सब जानकारी इस पर हम बताएंगे। तो एक एक कर कर हम इसको समझेंगे कि ये योजना किस पर और कौन-कौन ले सकता है, और ये इसी में से भी करंट्स के कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट योजना है उस पर हम डिस्कशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मत्स्य सॉरी मत्स्य उत्पादन इकाई, विभाग का नाम है संचालनालय मत्स्य उद्योग। उद्देश्य क्या है? प्रदेश के मत्स्य पालकों को मत्स्य पालन कार्य हेतु अल्प अल्पावधि ऋण उपलब्ध कराना, मतलब कम समय के लिए उनको ऋण उपलब्ध कराने का ये उद्देश्य है। और इस योजना का नाम है मत्स्य उत्पादन इकाई योजना। और पात्रता इसमें रहेगी प्रदेश के समस्त मत्स्य पालक जो व्यक्तिगत रूप से मत्स्य पालन कार्य में संलग्न हैं। तो इसके बाद दूसरे पॉइंट में समस्त समिति समूह के सदस्य जिनके पास मत्स्य पालन हेतु जलाशय पट्टे पर हैं, या फिर तीसरे नंबर पर देखें समस्त व्यक्तिगत हितग्राही हितग्राही जिनके पास तालाब पट्टे पर हो। इसके बाद यदि यहाँ पे हम देखें दूसरे पॉइंट में, तो यहाँ पे मत्स्य संवर्धन है, इस पर यदि हम क्लिक करेंगे तो इसके बारे में बता दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखें तो प्रदेश के मत्स्य पालकों को मत्स्य पालन करने हेतु अल्प अवधि ऋण उपलब्ध कराना, मतलब ये कम समय के लिए होता है, थोड़े समय के लिए ही उनको ऋण उपलब्ध कराया जाता है और इसके बाद में इंस्टॉलमेंट में उनसे वापस ले लिया जाता है। और प्रदेश के समस्त मत्स्य पालक जो व्यक्तिगत रूप से मत्स्य पालन कार्य में संलग्न हो, वही कंडीशन इसमें भी रखी गई है। इसके बाद यहाँ पे दे रखे हैं कि यहाँ पे पंगेसियस तिलपिया मछली पालन, जैसे कि उद्देश्य है प्रदेश के मत्स्य पालक पालकों को मत्स्य पालन कार्य हेतु अल्प अवधि ऋण उपलब्ध कराना। पात्रता वही है आपकी जो पहले है 3 पॉइंट वाले, वही पात्रता है। इसके बाद यहाँ पे केज कल्चर है, इसमें दिए प्रदेश के मत्स्य पालक जो मत्स्य पालन कार्य हेतु अल्प अवधि ऋण उपलब्ध कराना, पात्रता वही जो कि तीन बताई गई है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पे ये विभाग का नाम है पशुपालन एवं डेयरी विभाग विभाग और किसान क्रेडिट कार्ड। इसके बाद नीचे हम देखें तो एक योजना है सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम विभाग, मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना, जो कि अभी इसमें बताया गया था, तो जो क्वेश्चन भी पूछा गया था इसमें, जो अभी नौ जून को एग्जाम हुआ था। इस योजना में के अंतर्गत उद्यम और सेवा क्षेत्र में युवाओं को ऋण में तीन प्रतिशत ब्याज अनुदान प्रदान किया जाएगा। उद्देश्य क्या है? स्वरोजगार के लिए प्रदेश के नागरिकों को प्रोत्साहित करना। और पात्रता क्या रहेगी? पात्रता यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आवेदक की आयु 18 से लेकर 45 वर्ष के बीच होनी चाहिए। ये पुराना डाटा है, अभी देखा जाए तो 18 से लेकर 40 वर्ष कर दी गई है। और नहीं, मतलब पहले जो था, अभी जो क्वेश्चन पूछा गया था कि उसमें 18 से 40 थी, लेकिन अब ये लेटेस्ट डाटा है उसमें 18 से पैंतीस पैंतालीस वर्ष कर दी गई है। और इसके बाद उसमें जो पहले थी वो दसवीं बारहवीं थी योग्यता, शैक्षणिक योग्यता, लेकिन अब इसमें आठवीं कक्षा होनी चाहिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आवेदक की आयु 18 से पैंतालीस वर्ष के बीच होनी चाहिए और इसके बाद आवेदक की न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता आठवीं कक्षा होनी चाहिए। ये योजना के लाभ आवेदक के केवल को केवल तभी प्रदान किया जाएगा जब आवेदक के परिवार की वार्षिक आय 12 लाख रुपए से कम होगी। मतलब ये यही उनको ये लाभ उन्हीं को मिला जाएगा जिनकी परिवार की वार्षिक आय जो होगी वो 12 लाख रुपए से कम होगी। इसके बाद यहाँ पे पॉइंट देखें तो इसके अलावा यदि आवेदक करदाता है तो इस स्थिति में आवेदक द्वारा पिछले तीन वर्ष की आय का विवरण आवेदक के साथ जमा करने होंगे। मतलब वो रिटर्न फाइल करते हैं तो उनको तीन वर्ष का यहाँ पे बताना होगा। इसके बाद इस योजना में बताया गया कि नवीन उद्यम स्थापित वाले प्रदान किया जाएगा। योजना का लाभ क्या रहेगा? मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना का यहाँ पे दिया है क्लियर ही, अपना खुद का व्यवसाय स्थापित करके आत्मनिर्भर बन सकेंगे। सात वर्षों तक इस योजनाओं के अंतर्गत तीन वर्ष का अनुदान प्रदान किया जाएगा। इस योजना में इनको एक लाख रुपए से लेकर पचास लाख रुपए तक दिए जाएंगे। ये सेवा क्षेत्र के लिए हैं। और इसके बाद एक लाख से लेकर पच्चीस लाख तक का ऋण मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना के अंतर्गत मुहैया कराया जाएगा और ये सात वर्ष तक मैक्सिमम जाएगा, जो कि तीन प्रतिशत ब्याज अनुदान प्रदान किया जाएगा। तो ये मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना है और नौ जून का जो पेपर हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद नीचे हम स्क्रॉल करें तो यहाँ पे है दूसरा जो योजना है वो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो विभाग है मध्य प्रदेश सरकारी सहकारी अनुसूचित जाति एवं वित्त विकास निगम मर्यादित।
ये है संत रविदास स्वरोजगार योजना। योजना का उद्देश्य क्या है? योजना का उद्देश्य है अनुसूचित जाति वर्ग के हितग्राही को स्वरोजगार स्थापित करने के लिए कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। मतलब आत्मनिर्भर डिपेंडेंट जो अपना खुद का बिजनेस करना चाहते हैं तो कम ब्याज पर उनको ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। योजना का क्रियान्वयन कौन कर रहा है? संत रविदास स्वरोजगार योजना के क्रियान्वयन के लिए एवं वित्तीय लक्ष्यों का निर्धारण जिलेवार प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश राज्य सहकारी अनुसूचित जाति एवं विकास निगम मर्यादित भोपाल द्वारा किया जाएगा। इसके बाद पात्रता इसकी क्या रहेगी? योजना का कार्य कार्य क्षेत्र संपूर्ण मध्य प्रदेश क्षेत्र होगा, अर्थात योजना का लाभ उन्हीं उद्यमों को देय होगा जो मध्य प्रदेश सीमा के अंदर स्थापित होंगे। मतलब आउट ऑफ एमपी के कैंडिडेट इसमें शामिल नहीं किए जाएंगे, मतलब उनको लाभ नहीं दिया जाएगा। इसके बाद आवेदक मध्य प्रदेश का मूल निवासी हो, मध्य प्रदेश अनुसूचित जाति वर्ग का सदस्य हो, सक्षम प्राधिकारी द्वारा जाति प्रमाण पत्र का संलग्न करना होगा। मतलब जो पहले क्या होता था कि हस्तलिखित जाति प्रमाण पत्र बनाए जाते थे, जो कि अभी काफ़ी लोगों के पास है। इसके बाद अभी डिजिटल कास्ट सर्टिफिकेट बनने लगे हैं, जो कि हमारे लोकसभा केंद्र कलेक्ट्रेट ऑफिस से जारी किए जाते हैं, तो वो हमारे पास होना चाहिए। हस्तलिखित अब नहीं चलेंगे, डिजिटल सर्टिफिकेट जो कि कास्ट सर्टिफिकेट वो लागू होगा। इसके बाद आवेदक दिनांक की आयु से 18 से 40 वर्ष के मध्य होना चाहिए, मतलब उसकी जो आयु है वो 18 से 40 वर्ष के मध्य होना चाहिए। किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक, वित्तीय सह संस्था, सहकारी बैंक का चूक करता अशोधी डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए। मतलब यदि आपने कहीं से लोन लिया है पहले से तो आपकी पूरी जो लोन है वो एनओसी मिल जाना चाहिए और आप डिफ़ॉल्टर नहीं होना चाहिए। यदि डिफ़ॉल्टर होता है तो फिर आपको वहाँ पर ये लाभ नहीं मिलेगा, मतलब आपका सिविल डाउन हो जाएगा, वो क्या क्या सब चेक हो जाता है। यदि कोई व्यक्ति किसी शासकीय उद्यमी स्वरोजगार योजना के अंतर्गत सहायता प्राप्त कर, कर, कर रहा है तो इस योजना का अंतर्गत पात्र नहीं होगा। मतलब वो किसी योजना से लाभ प्राप्त कर रहा है, कौन सी योजना है? उद्यमी स्वरोजगार योजना, तो उनको ये लाभ नहीं मिलेगा। फिर इसके बाद सिर्फ एक बार ही इस योजना के अंतर्गत सहायता के लिए पात्र होगा, मतलब लाइफ में सिर्फ इस योजना का एक ही बार हम लाभ ले सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम एक बार हमने ले लिया फिर इसके बाद दूसरा बिजनेस स्टार्ट कर लिया तो उसके अकॉर्डिंग हम दोबारा ले सकते हैं, ऐसा नहीं है। सिर्फ लाइफ में हम सिर्फ एक ही बार इस योजना का लाभ ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया योजना उद्यम सेवा व्यवसाय क्षेत्र के लिए होगी। चलिए नीचे चलते हैं हम, इसमें कितना मिलता है तो जहाँ पे हम वो भी डिस्कशन कर लेते हैं। तो उद्यम विनिर्माण इकाई के लिए राशि एक लाख रुपए से पचास लाख रुपए तक की परियोजना के लिए होता है। एक लाख से पच्चीस लाख मतलब मध्य प्रदेश इकाई खुदरा व्यवसाय के लिए होती है। और इसमें ब्याज अनुदान योजना के अंतर्गत यहाँ पर शेष ऋण टर्म लोन वर्किंग कैपिटल पाँच प्रतिशत की दर से अनुदान सात वर्षों तक रखा जाएगा। तो ये यहाँ पर इतना लोन दिया जाता है इनको और एक लाख से पचास लाख रुपए तक का। इसके बाद नेक्स्ट लेके चलते हैं हम, जो योजना है वो है आपकी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आर्थिक कल्याण योजना, जहाँ पे आप देख सकते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आर्थिक कल्याण योजना। इस योजना का उद्देश्य क्या है? योजना का उद्देश्य है अनुसूचित जाति वर्ग के हितग्राहियों को स्वरोजगार स्थापित करने के लिए कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। मतलब ये क्या है कि ये बेरोजगार है जो अपना खुद के बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं या करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये जितनी ये योजना हम बता रहे हैं उनसे ही रिलेटेड है। बस इस योजना में कौन सी योजना के अंतर्गत आप लाभ लेना चाहते हैं और कौन सी योजना आपके लिए सुटेबल है वो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया जाता है और इसके क्वेश्चन कहीं से भी आ सकते हैं। तो योजना का क्रियान्वयन होता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आर्थिक कल्याण योजना के क्रियान्वयन के लिए एवं वित्तीय लक्ष्यों का निर्धारण जिलेवार प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश सरकारी योजना अनुसूचित जाति एवं विकास नर निगम मर्यादित भोपाल द्वारा किया जाएगा। पात्रता क्या रहेगी? योजना का कार्य क्षेत्र संपूर्ण मध्य प्रदेश का होगा, जैसे कि मध्य प्रदेश का ही होना चाहिए और इसके बाद मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए, अनुसूचित जाति का होना चाहिए और उसकी जो उम्र है वो अट्ठारह से पचपन वर्ष के मध्य होना चाहिए और वो किसी बैंक से डिफ़ॉल्टर घोषित नहीं किया जाना चाहिए। और यदि आपने कहीं योजना का लाभ ले रहे हैं तो इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा और ये लाइफ में सिर्फ एक ही बार इस योजना का लाभ ले सकते हैं और ये योजना उद्यमी सेवा व्यवसाय के लिए होगी। इसके बाद नीचे हम स्क्रॉल करें तो ये वित्तीय सहायता, इसमें भी वही है, दस हज़ार रुपये से एक लाख रुपए तक की परियोजना का यहाँ पे मिलेगा। दस हज़ार यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है, दस हज़ार से लेकर ये दस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक की परियोजना का लाभ मिलेगा और इसमें पाँच वर्ष तक सात प्रतिशत ब्याज की दर से अनुदान दिया जाएगा। इसके बाद नीचे हम योजना के लेकर चलें तो यहाँ पे है नेक्स्ट योजना जो है मध्य प्रदेश आदिवासी वित्त एवं निगम विकास और यहाँ पे लिखा है टंटिया मामा आर्थिक कल्याण योजना नवीन योजना, ठीक है, ये इस योजना से जानी जाती है। और योजना का नाम टन टंट्या मामा आर्थिक कल्याण योजना नवीन योजना भी के नाम से जानी जाती है। और योजना का उद्देश्य क्या है? योजना का उद्देश्य अनुसूचित जनजाति वर्ग के हितग्राही को नवीन उद्यम की स्थापना हेतु कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। वही कंडीशन है, सेम ही है, बस इसमें कौन सी योजना कहाँ लागू होती है और कितनी मिली जाती है वो यहाँ पे हमें पता होना चाहिए, क्योंकि इससे क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे भी वही है, कंडीशन वही है कि आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, इसमें आपकी जो उम्र होना चाहिए 18 से लेकर 55 वर्ष के मध्य होना चाहिए, किसी बैंक से डिफॉल्टर घोषित नहीं होना चाहिए। और इसके बाद लाइफ में इस योजना का एक ही बार हम लाभ ले सकते हैं। और इसके बाद जो इसमें जो मिलेगा आपको आर्थिक स्वरोजगार योजना के तहत तो दस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक का इसमें आपको ऋण प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिया है भगवान बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना, नवीन योजना है ये भी। नवीन योजना मतलब भगवान बिरसा मुंडा स्वरोजगार योजना। योजना का उद्देश्य है, योजना के उद्देश्य अनुसूचित जनजाति जनजाति वर्ग के हितग्राहियों के नवीन उद्यम की स्थापना हेतु कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता जो है वो है न्यूनतम आठवीं कक्षा उत्तीर्ण, कम से कम आठवीं पास होना जरूरी है। इसके बाद नीचे हम देखें तो यहाँ पे वही है कि कौन से योजना का क्रियान्वयन भगवान बिरसा मुंडा योजना के अंतर्गत है। और इसके बाद यहाँ पे शाखा प्रबंध मध्य प्रदेश आदिवासी वित्त एवं विकास निगम एवं महाप्रबंधक जिला व्यापार के एवं उद्योग केंद्र के माध्यम से योजना का संचालन कराया जाएगा। पात्रता आपकी क्या रहेगी? मध्य प्रदेश का आप मूल निवासी होना चाहिए। मध्य प्रदेश के मूल निवासी के साथ आपका जाति प्रमाण पत्र भी होना चाहिए, जो कि डिजिटल कास्ट सर्टिफिकेट। इसके बाद इसमें जो एज है वो आयु सीमा जो है अट्ठारह वर्ष से लेकर पैंतालीस वर्ष के मध्य होना चाहिए। आप किसी बैंक से डिफॉल्टर घोषित नहीं होना चाहिए। और इसके बाद आ, पूरी लाइफ में हम इस योजना का एक बार लाभ ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, इसमें कितना रुपए मिलेंगे? एक लाख से लेकर पचास लाख रुपए तक का इसमें ऋण प्राप्त किया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट जो योजना है वो देखिए आप, नगरीय विकास एवं आवास विभाग, दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन डे एन एल एम। तो यहाँ पे देखें तो घटक अंतर्गत हितग्राही को लघु उद्यमिता विकास, स्वरोजगार स्थापना, वित्तीय पोषण एवं उद्यमिता आधारित सेवाएं, तकनीकी एवं बाजार व्यवस्था उपलब्ध कराई जाती है। हितग्राही का आवश्यकता अनुसार व्यवसाय के लिए प्रशिक्षण आदि भी उपलब्ध कराया जाता है। विभाग का नाम क्या है? खाद्य नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता संरक्षण विभाग। यहाँ पे देखें तो मुख्यमंत्री युवा अन्नदूत योजना, योजना का उद्देश्य है, योजना का उद्देश्य समय सीमा में उचित दूल मूल्य दुकानों पर राशन सामग्री का प्रदाय, विपणन को रोकना एवं नवीन रोजगार का सृजन करना। क्रियान्वयन का क्या है? योजना संपूर्ण मध्य प्रदेश में लागू होगी, जिसकी न्यूनतम इकाई सेक्टर होगी। पूरे प्रदेश की आठ सौ निन्यानवे सेक्टर में विभाजित किया गया है और एवं प्रत्येक सेक्टर हेतु एक वाहन निर्धारित किया गया है। और इसके बाद इसमें कम ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराया जाता है। पात्रता संबंधित सेक्टर की जनपद पंचायत का मूल निवासी होना चाहिए। उम्र 18 से लेकर 45 वर्ष होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता आठवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। परिवार की अधिकतम आयु 12 लाख रुपए से कम होना चाहिए। हैवी मोटर व्हीकल संचालन हेतु स्थायी वैध लाइसेंस धारक होना चाहिए और किसी बैंक से डिफॉल्टर घोषित नहीं होना चाहिए। शासकीय सेवक और पेंशन पैसेंजर नहीं होना, सॉरी पे, पैसे जो पेंशन मिलती है ना वो पेंशन पेंशनधारी नहीं होना चाहिए एवं आवेदक द्वारा अन्य स्वरोजगार योजना का लाभ नहीं लेना चाहिए होते हैं तो उनको यहाँ पर लाभ नहीं दिया जाएगा। इसमें इनको यहाँ पर देखे जाए तो यहाँ पर ऋण की अवधि है सात वर्ष और ब्याज अनुदान तीन वर्ष तीन प्रतिशत वार्षिक रहेगा और ऋण गारंटी यहाँ पर शुल्क की वापसी रहेगी। विभाग द्वारा अधिकतम 1.2 लाख रुपए प्रति वाहन मार्जिन मनी अनुदान होगा। इसके बाद नीचे हम देखें तो नेक्स्ट जो है वो है विभाग का नाम है मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग तथा अल्पसंख्यक वित्त एवं विकास निगम। और इसके बाद यहाँ पे देखें विभाग का नाम विमुक्त घुमंतु एवं अर्ध घुमंतु कल्याण विभाग, मुख्यमंत्री विमुक्त घुमंतु एवं अर्ध घुमंतु स्वरोजगार योजना भाग एक। पात्रा मध्य प्रदेश पात्रता है मध्य प्रदेश का मूल निवासी, 18 से लेकर 55 वर्ष की आयु होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता कोई बंधन नहीं है, कितनी भी हो या फिर नहीं भी हो तो भी आप इसका लाभ ले सकते हैं। इसके बाद विमुक्त घुमंतु एवं अर्ध घुमंतु जाति का प्रमाण पत्र होना चाहिए और आय करदाता नहीं होना चाहिए। इसके बाद देखें तो मुख्यमंत्री विमुक्त घुमंतु और अर्धमुक्त स्वरोजगार योजना भाग दो। पात्रता वही है, मध्य प्रदेश के मूल निवासी होना चाहिए, उम्र 18 से लेकर 55 वर्ष, शैक्षणिक योग्यता आईटीआई द्वारा प्रशिक्षित होना चाहिए, विमुक्त घुमंतु एवं अर्ध घुमंतु का जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए और आय करदाता नहीं होना चाहिए। तो ये इतनी योजना है और, और भी कुछ योजना हैं जो कि इससे क्वेश्चन आएंगे तो बिल्कुल हम नेक्स्ट वीडियो पर, नेक्स्ट वीडियो में हम उसका डिस्कशन करेंगे। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही है। तो दोस्तों चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो आज के लिए बस इतना ही है, फिर से।